राहु जी कल राथ क्या हुआ आप यहां मौजूद दे आपकी चोटाई यह जो है फोल्डिंग का मामला था फोल्डिंग का बहाना है आंदोलन को हटाना है यह गलत है निंदिनिये हैं दिल्ली पुलिस को ऐसा नहीं करना चीए था दिल्ली पुलिस का अधिकारी इसमें इन्वोल है कहीं न कहीं बंगले से टाइप है माफिया के दिल्ली पुलिस को इने हटाना चाहिए ये जितने भी थाने में अधिकारी है या पुराने कोई न कोई साजिस बड़ी हो सकती है हमें पूर्ण भरोसा नहीं है जो रात घटना कटी पहलवानों के साथ सारा मोके पर सब लोगों ने देखा है हुआ है फिर उसके बाद इसको एस्ताई जेल बना दिया जाता है इतनी बेरिगेटिंग लगा दी जाती है यह ठीक नहीं है और दिल्ली पुलिस पर सवाल उठता है कि ऐसे पुलिस कर्मी या दारूपी के क्या सुरक्षा कर सकते हैं और रेसलर्स के खीचने गाली गलोच करना दक्का बुक्की करना फोल्डिंग फैक के मार देना जो मेरे सर में लगा है इतने टाके आपको इस वक्ता है काफी चोट है दो-तिन टाके आए हैं बिनेस वोगाट जी के भाई को आए है और बिनेस जी के हाथ में है चोट काफी लोगों को है यह चोट इस मुद्दे से चोटी है मुद्दा बड़ा है बेन बेटियों का मामला है मुद्दे से ना बठका है सरकार और जो भी लोग इसमें इनवोल हैं चैको पुलिस अधिकारी है सरकार के लोग है यह ठीक नहीं है सब चीजे बंद कर दी गई थी मेडिया की पीसी हुई बजरंग पुनिया नीजें बताया तब जाके बहुसी हालत में यहां से उठाया गया और यह ठुक जा वह ठीक नहीं है दिल्ली पुलिस को संग्यान लेना चीए जो बड़े अधिकारी है और निस्पक्स काम करना चीए यह देश के खिलाडियें धरोर हैं यह अपनी लड़ाई नहीं लड़ रहे तूरे देश की बेटी योगी और 36 136 करोड़ देशवासियों की बेटी की लड़ाई लड़ रहे हैं और यह सब के खिलाड़ी हैं यही मेरा कैना यही पर गुच्री थी क्या हाँ यही मैं सुबह आया हूं पांच बजे और पांच बजे आने के बाद मैं यही हूं अब थोड़ा आराम करना चाहरा हूं दिक्कत कर लोगा बाद कर लूगा भाई प्लीस को मैं बसक्राइब करते हो तो कर लो एक बार इसे थोड़ा निच्छे तुनने में आया था च्वाए नीचे बाद एक घंटे बाद एम्बूलेंस आई ती बिल्कुल एम्बूलेंस बाद मुलाई गी ए और यह लोग तो सोच रहे ह कर लो इनको तड़ पाया जाए जितना भी पहले पानी बंद किया खाना बंद किया एम्बूलेंस रात नहीं आने दी एक डेड़ घंटे बाद पीसी के बाद आई तो यह चीजें ठीक नहीं है यह प्रोटेस्ट पीसफुली है पानी बारिस हुई है दो दिन से हो रही है सारे गद्दे भीग गए एक आप जैसे ही भाई डोनेट जो है चार से पांच फोल्डिंग करना चाता था दिन माया शाम के समय उसने का मैं भिजवाता हूं खरीद के उनसे कह दिया गया उन्होंने भिजवाए तो हमारी महीला ख दर्मीते उन्होंने का लिया हूँ एक एक करके लिया हूँ आप चार पांच है तो वह गई वहाँ एक दर्मंदर नाम के अधिकारी आते हैं गाडी में से उतरते हैं और उन्होंने सीधा बैरिकेटिंग रोक के और वह भार की तरफ ही थी उनके साथ बाल पकड़के बत्तम करने पे उन लोगों ने जैसे फोल्डिंग उठाया तो पुलिस की तरफ पुलिस वालों ने वो फैक के मारा तो वह मैं पीछे खड़ा था मेरे को आके लगा और उसके बाद मैं गिर गया हूँ उसके बाद बैरिकेटिंग पे चोट लगी है लात घूसे डंडे जो भी चल थे यह एस्थाई है दरना मतलब उसको परमीशन है उसको परमीशन है जो माफिया है जो अपरादी है कि वो अपने महल में सोएगा और सिंगासन पर बैठके पीसी करेगा पहलवान रेसलर्स यहां पानी भरा हुआ है फिलंग नहीं बिचा सकते क्या उसकी परमीशन लेनी पड़ेगी फिर तो खाने की नाने की सब की परमीशन लेनी पड़ेगी यह सारी घटना जो पुलिस कर्मी ने दारू पी हुई थी उसकी वज़े से घटिये और यहां मैं तो एक दो कुनी कहूंगा जाते तर ने किया हुआ होगा और मुझे तो लगता है वो धर्मेंदर ज तक किसी अधिकारी ने ऐसा नहीं किया और प्रही बात नजदीक की 300 मिटर की तो कहीं न कहीं चाय पीने जाते होंगे उनका तालूकात होगा तो यह सब घटना इसलिए घटरी हैं तो दिल्ली पुलिस के बड़े अधिकारियों से यही कहना है कि यह सभी ठाने में अधिकार कि अधिकारी बदले जाएं कहीं नगें पुराने तालूकात हैं और कोई बड़ी घटना को अंजाम देना चाहते हैं यह कितनी बड़ी साजिस कर लें हो सकता है साजिस है लेकिन लाश दम तक एक खून का कत्रा अपनी बहनों के लिए इस प्रोटेस्ट के लिए हैं हटने कि अवाले नहीं हैं जब तक जीत के नहीं जाएंगे जब तक जीत के नहीं जाएंगे